कॉल कर लो। हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत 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 अच्छे होंगे। और आज है रिपब्लिक डे गणतंत्र दिवस। उसकी ढेर सारी <laughs> शुभकामनाएँ।
हाँ हाँ।
<laughs> इस समय मेरे पास शब्द भूल चुके हैं। मैं इतनी व्यस्त मतलब सब में बातों में और दिमाग जैसे लगता है कुछ सोचती हूँ ना तो एकदम से याद नहीं आता मुझे। तो यहाँ पे बन रहा है सुबह का नाश्ता। नाश्ते में आज बना रही हैं दीपू सैंडविच। ये देखिए, बैटर तैयार हो गया है। पत्ता गोभी, गाजर, मायोनीज, काली मिर्च, नमक, ये मिला के, है ना? फटाफट वाला सैंडविच है। मौसी का इंतज़ार हो रहा था क्योंकि मौसी नहाने गई थी और मेरा नहाना धोना पूजा पाठ सब हो गया है। दीक्षा लगाने जा रही पोछा। दीक्षा, <laughs> खा लो फिर करो।
पोछा वाली आ चुकी है।
नाश्ता करके फिर फिर एक एक लोग का वेट ही करते रहेंगे। हैं?
मुँह तो खोलो।
कब बोला तो मैंने मम्मी अभी आपको?
नहीं यार, कर लो फिर जाओ।
नहीं पहले हट जाओ यार हट जाओ।
नहीं, कल मौसा जी वेट कर रहे कब से बैठे हैं ब्रश करके।
तो मौसी जी को पकड़ा था मैंने खा लो मौसी जी।
<laughs> सब एक दूसरे का वेट करते रहते हैं, नाश्ता हो, खाना हो, इस चक्कर में और लेट होता जाता है। जैसे कोई जल्दी आ गया भाई नहा धो के, जल्दी ब्रश कर लिया, कोई लेट में करता है, अरे सबके साथ में करने के चक्कर में तो टाइम इस समय बज रहे हैं दस। दस बज रहे हैं और अभी हमारा नाश्ता होने जा रहा है। चाय बनी हुई है, मैं चाय निकालूँगी, दीपू सैंडविच।
तो ये देखिए दीपू ने बना दिए हैं सैंडविच और ये इतने आसान होते हैं और इतने टेस्टी कि कोई भी बना सकता है ईज़िली। तो बस सब्ज़ियाँ छोटे छोटे कट करनी होती हैं, मेयोनीज और थोड़ी सी काली मिर्च, हल्का सा नमक मिला के बना लीजिए। और इसकी एजेस जो ये साइड साइड वाली है ना, ये शॉप पे जब भी आप कभी खाए होंगे ये वाले सैंडविच, वो काट के तब बनाते हैं ना, सिर्फ बीच का जो वाइट वाला पार्ट होता है उसी का। लेकिन ये हमारी ब्रेडें इतनी छोटी हैं, वो निकाल दो तो एकदम छोटा चुक्कू सा हो जाता है, इसलिए हम नहीं काटे हैं। और यही ब्रेड मिलती है हमारे जैसे सामने गली में, वाली ब्रेड जल्दी मिलती नहीं है बड़ी वाली।
हम लोग अपने लोग के बिट्टी भैया, यही बोला जाता था।
ए बिट्टी
बिट्टी, ए बिट्टी बिट्टी ज़्यादा फिर बिट्टू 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 बिट्टू, ये खाओगी?
हाँ बिट्टी। हाँ, बिट्टू हो गया मुन्ना।
सैंडविच? ऐसे पकड़ो दोनों हाथों से। हाँ अब ऐसे काट काट के खाओ। लो सीखा चलो आज।
तो ऐसे सोचा जैसे लगा झंडा फहरा हो जाएगा।
हाँ, एक सामान बहुत तो ठीक है तो क्या करी हम?
तो जा जा तो खा का मेकअप हो रहा है। कहा नीचे देखिए।
अरे यार लिपस्टिक बिंदी और काजल बस यही तीन चीज़ करे है।
तीन तीन चीज़ बस यही तीन चीज़ है सिखा।
हाँ।
ठीक है। हो गया? चलो फिर नाश्ता कर लो। मेकअप हो गया तो। ये मेरी बेटी को। सबको नाश्ता टेस्ट कर टेस्ट चल रहा है अभी।
टेस्ट कर रही हूँ मैं कैसे बने।
कैसा बना हुआ है अभी ये लोग टेस्ट करके बताएँगे।
बहुत अच्छा है।
मौसा मौसी बताए।
बिल्कुल फ्रेश यमी।
हाँ।
अरे यार उठा तो रहे हैं अब थोड़ा सा जो जो पढ़ रहे हैं उसका पूरा पढ़ के तभी छोड़ेंगे आधे को कैसे छोड़ सकते
पढ़ लो मैं मैं ही हूँ शायद सिर्फ़ पढ़ाई लिखाई होगी नहीं
हाँ। तो हम लोगों का समय कैसे बीता जा रहा है पता ही नहीं चल रहा है। कुछ टाइम तो हम घूमने फिरने में निकल गए थे और कुछ टाइम घर में बनाने खाने में, बातें करने में दिन मतलब बीतता है, रात बज जाती रात हो जाती, ग्यारह, दस, ग्यारह बज जाते हैं, फिर सो, फिर सुबह से मतलब बिल्कुल भी समय नहीं पता चल रहा है। और सैंडविच खाने के बाद कड़क सी चाय बना दी है।
तो नारियल पानी पसंद
वो दे वो थाली ले।
यार थाली दो ना।
आज नारियल पानी पी के रहेंगे ये लोग।
सारे फ्रूट के बारे में लगा दूँगी।
सारे लोग मिल के एक नारियल छीलने में लगे हुए हैं
मारो आप लोग बताओ।
अरे यार कैसे भी मार बस इसको फोड़ दे रही तुझे फोड़ दूँगी मैं अभी थोड़ी देर में।
कितनी देर से। ये देखिए ये प्रसाद चढ़ा था। ए ए ए ए ए।
बस साले अब मेरी बारी।
जय सारा गिरा दिया नीचे।
मार दिया आपने।
जल्दी आ दीपू जल्दी आ दीपू। अब आ ले अब आ जा ऊपर करो।
अरे सारा कपड़ा भीग जाएगा।
दीपू कर ओपन
ये देखो पानी निकल आया, पी लो सब लोग।
एक बार और।
बस करो, अब उसमें कितना पानी निकालोगे भाई?
जब तक पूरा इसका
हाँ उसकी सांस ना निकल जाए बेचारी।
फ्रूट निकाल बाहर रख लिया तो पेपर पे यार।
ये लो एक तुम ले लो।
अब पियो, डबल फ़ायदेमंद हो गए वो फ्रूट। उनमें <laughs> नारियल का पानी भी है। एक भी फ्रूट खराब नहीं होना चाहिए।
जीजा के लिए रखा है।
हाँ हाँ इतनी देर में इस नारियल का आखिर में लोग निकाल ही लिए, कितनी देर से लगे थे।
धो धो के खाओ।
तो ये आंवले उस दिन से मैंने काटे थे, दो दिन हो गया क्योंकि दो दिन हम घूमने निकल गए तो मौका ही नहीं मिला तो सुबह धूप में डाल के जाती थी, रख के और शाम को आती थी तो हटाती थी। वैसे तो एक ही दिन में धूप लगा के बनाना था तो यहाँ पर मैंने थोड़े थोड़े से मसाले लिए क्योंकि थोड़ा सा आंवला है, खड़ा धनिया, सौंफ, जीरा, मंगरेल, मेथी और थोड़ी सी काली वाली सरसों, थोड़ी सी पीली वाली सरसों, मंग, मंगरेल मतलब कलौंजी जो काले वाले होते हैं।
हल्का सा दर्द ये मसाला पीसेंगे आज।
तो बहुत ही आसान है, मिनटों में बन जाता है। तो दरदरा सा उसको मैंने मिक्सी जार में मसाले को पीस लिया है हल्का सा भून के, उसके बाद नमक डाला है और उसके बाद इसमें थोड़ी सी हल्दी डाली है, थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिया है और थोड़ी सी हींग डाल दी है। और उसके बाद डालेंगे तेल सरसों का। ये तेल बहुत लोगों को कच्चा नहीं पसंद आता है तो अचार में गरम करके भी डाल सकते हैं, गरम करिए फिर ठंडा करके। लेकिन वैसे हम तो नॉर्मल अक्सर अचार में ठंडा तेल ही डालते हैं सरसों का और कोई दिक्कत नहीं होती, अच्छे भी लगते हैं। और ये आंवले का देखिए फटाफट आप आंवला लाइए और ये अचार जो है बहुत जल्द बनता है और पहले टाइट थोड़ा सा रहता है क्योंकि हम कच्चा बनाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं हल्का सा उबाल के बनाते हैं अचार, पर मुझे जो है ये कच्चे वाले ही पसंद है। कच्चे धुल के, काट के, हल्का सा धूप लगा के, फिर इस तरह से आप बना के और रख लीजिए। धीरे धीरे वो सॉफ्ट मुलायम होते चले जाते हैं। शुरू शुरू में थोड़े टाइट रहते हैं। तो ये मैंने अपनी मम्मी से सीखा था अचार बनाना आंवले का। तो बस बना के रख दिया और अभी दोपहर का मेरा खाना बन रहा है और मैं एक साथ ही दो चीज़ के लिए मसाले सीखा का मन था कि दीदी आज आ, मैंने कहा कौन सी सब्ज़ी बनाऊँ तो सोयाबीन की सब्ज़ी बना दो दीदी ये बोला। तो मैंने कहा चलो ठीक है और दाल मैंने मसूर की चढ़ाई थी पहले ही तो बस मसाला मैं क्या कर रही हूँ एक साथ ही तैयार कर ले रही हूँ और तेज़ गैस करी हूँ जल्दी जल्दी के चक्कर में तो साइड में देख रहे हो कढ़ाई जलने लग गई है। और स्टील की कढ़ाई में यही होता है कि अगर थोड़ा सा भी आप नहीं चलाते, जैसे जस्ते की जो कढ़ाई कढ़ाई होती है, जो जस्ते वाली आप लोग जानते होंगे, हम लोग के यहाँ तो जस्ता ही बोलते हैं, उसे सिल्वर भी बोलते हैं शायद। तो वो वाली कढ़ाई में ना जलता नहीं है जल्दी, वो मोटी कढ़ाई रहती है, उसमें एक ही, लेकिन कहते हैं उसमें बनाना खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है तो इसलिए मैं स्टील की कढ़ाई ले आई थी और कभी कभी अब जस्ते वाले में बनाती तो मैंने क्या किया दोनों चीज़ों के लिए सोयाबीन की सब्ज़ी और मसूर की दाल के लिए पेस्ट एक साथ तैयार करके मसाले वगैरह डाल के एक साथ पूरा अच्छे से भून लिया और सोयाबीन को इसी कुकर में ही मैंने फ्राई किया था तो इसी में वो मसाले डाल के और दो सीटी लगवा दी हरा धनिया के साथ। अभी मतलब हरा धनिया अभी डाल दिया है, दाल भी इधर तैयार हो गई और सोयाबीन भी, क्योंकि हम लोग छत पे काफ़ी देर तक बातें करते रह गए।
प्रतीक्षा निकाल रही है खाना और मौसी बना रही रोटी क्योंकि मैं चली गई थी ब्लॉग एडिट करने के लिए।
या ब्रेक में थे।
ब्रेक नहीं थी बेटा, काम ही कर रही थी मैं, वीडियो एडिट कर रही थी।
ओके वर्क फ्रॉम होम
खाना बना दिया था, कोई खाने वाला नहीं था। खाने वाले थे तुम, हमने कहा निकाल। <laughs> शिखा ने बोला जाओ एडिट कर लो, मैं रोटियाँ सेक रही हूँ, इसलिए मैं चली गई।
फ़ायदा।
हाँ अब थोड़ा सा क्या करूँ, काम करना ज़रूरी था। मेरा ब्लॉग दो दिन हो गया था, नहीं गया था, तो इसलिए मैंने वो देखो अनाया क्या कर रही हो? कौन नहाने जा रहा है? कौन नहाने जा रहा है?
उसको नहलाएँगे शेरू को।
हाँ, इसको नहलाने जा रहे? एक डोरेमोन का तो नहला के फेंक रखे कब से, अब इसकी बारी है।
तो अनाया इतनी क्यूट है ना, उसकी बातें भी उतनी मीठी हैं कि उसके में हम लोगों का टाइम और जल्दी पास हो जाता है। मतलब उसी को देखते जब वो सो जाती है ना तब हम आपस में बातें ज़्यादातर कर पाते नहीं, उसी के साथ में टाइम हमारा पास होता रहता है। फिर कुछ टाइम के लिए मूवी वगैरह देखने लग जाता है। तो यहाँ पर थाली दीक्षा ने लगा दी और ये बीच वाला जो रूम है हमारा, जहाँ पे हमने सोफ़े हटाए थे, उस रूम में सोफ़ा शिफ्ट किया था, तो यहीं सब बैठ के खाना खाना, यहीं टीवी वगैरह देखना, यहीं बातें करना, क्योंकि हम नीचे गद्दा लगा लेते हैं। सोफ़ा है इधर, बेड है, बीच में गद्दा लगा लेंगे और सारे लोग एक ही जगह रहते हैं। तो टाइम का बिल्कुल भी मतलब टाइम बहुत ही मस्त बीत बीत रहा है, मैं ये कहूँगी।
और आज मेरा मन हुआ कि आज के नाश्ते में शाम के गाजर का हलवा बनाती हूँ, जो कि बहुत ही हेल्दी भी होता है इस सीज़न का तो मस्त मतलब इस ठंडी के सीज़न का तो गाजर के हलवे की रेसिपी मस्त है मतलब कभी भी बनाओ और खाओ। तो मैंने बस जाके बैठ के कहीं किया, क्योंकि इतनी देर ये गाजर को ग्रेट करने में ना तो आप खड़े खड़े करेंगे किचन में तो थक जाएँगे। अक्सर जैसे सब्ज़ी वगैरह है, कुछ भी है, बाहर बैठ के काट लो, कहीं सब तैयारी करके आ जाओ किचन में तो जल्दी बन भी जाता है, आप थकते भी नहीं हैं। और ये बनाना गाजर का हलवा मैं कहूँगी बहुत ही आसान होता है। इसमें ज़्यादा कुछ आपको सीखने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही टेस्टी बन जाता है। फ़ायदेमंद तो होता ही, आप लोग को पता ही है। घी डाल दिया था मैंने कढ़ाई में और इसमें गाजर बस ग्रेट करके आप डाल दीजिए। जैसे ही घी गर्म होता है और थोड़ा देर पहले बिना कुछ डाले ही हल्का सा घी में भूज लीजिए और भूजने के बाद तब इसमें आपको डालना होता है। अगर आप मावा डाल के बना रहे हैं तो दूध थोड़ा सा डाल के फिर भी पका लीजिए दूध में, और नहीं तो आप मावा डालते हैं ऊपर से तो और टेस्टी लगता है। लेकिन मैं जैसे नहीं डाली मावा तो दूध डाल दी और उसके बाद फ्रेश क्रीम, दूध की मलाई निकाल के रखी हूँ, ये डाल दिया और इसको दूध में पकने दिया थोड़ी देर तक गाजर को। तो गाजर का जो ये जितना हमने ग्रेट किया है उसके दाने दाने में कहेंगे कि आ जाता है स्वाद घी और दूध का। और आप ऐसे ऐसे भी खा सकते हैं, जैसे ये, जैसे आप एकदम सूखा नहीं खाना चाहते ना, तो जैसे इतना है ना, आप ऐसे ही इसमें चीनी डाल के थोड़ी देर और पका के ऊपर से ड्राई फ्रूट इलायची पाउडर डाल के खा सकते हैं। लेकिन अगर हलवे की तरह सूखा सूखा खाना है तो चीनी डालने के बाद भी खूब देर थोड़ी देर पकने दीजिए। और आप और काम करते रहिए, मैं ऐसे ही करती हूँ, बीच बीच में चलाती रहती हूँ और काम करती रहती हूँ। और जब पक गया है तब इसमें इलायची पाउडर डाल दिया और ऊपर से डाल दिए ड्राई फ्रूट थोड़े से। तो देखिए कितना बढ़िया देखने में लग रहा है, उतना ही टेस्टी लगता है खाने में और उतना ही हेल्दी भी होता है।
आप खाओ।
ये किसका है? नाया
ये देख अनाया की ड्रेस है भाई।
खाओ।
नाया ये लो।
तो हम लोग गए थे मार्केट और हो गई इनकी गाड़ी पंचर।
उसमें बच गई ना। वन बची मम्मा रख दी है।
पूरे पूरे मार्केट
मैं बिना हवा भराए तो चलाता रहे।
ये उसको बोलते हैं जब वो
पूरे मार्केट में हम पैदल ही घूमे आज शॉपिंग करने के लिए।
जब होता है शनि भारी। क्यों?
क्या सट्टे मार रहे तुमको बैठा के
सनी भारी गए।
तब जाओ डैडी पास
क्यों?
लेके आए गाड़ी में कह
यहाँ गली के
बैठो भगाओ बैठो।
रही पैदल घूम।
बाहर वाली दुकान नहीं खुली थी?
ओह, जाने के लिए पूरा मार्केट शॉपिंग तो पैदल ही करी, ये तो मंडी से बैठा के लेकर आए।
हैं? मम्मी गली के बाहर दुकान खुली
तो कोई बात नहीं बैठाया तो क्यों है?
न, खुली थी।
खुली नहीं थी?
डेटा खोल जल्दी लाओ डेटा बस।
हाँ, सब पूरा पैदल घूम ली, वो नहीं ठीक हुई।
तो उसमें क्यों नहीं ठीक कराया?
ठीक बहुत कोशिश करा।
लाओ ये खोल दिया लो इसको खाओ।
चाय जल्दी लाओ दवाई लाओ जल्दी जल्दी।
सवा आठ, ये देखो गिरी पड़ रही, क्या ज़रूरत
लो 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 लो।
दिया ले आ दीपन
थी जाने की
अरे
पानी ले पहनो इसे पहनो।
जब इतनी हालत बुरी थी, हैं? ये लोग अलग गए थे, हम अलग गए थे।
लो तुम्हारा खुल गया।
ये गर्मी गर्मियों में क्या पहना?
हलवा बना रखा हुआ
लो।
ये क्या दे रखा है इसे?
है, अभी तक हलवा नहीं खा पाए हम लोग।
हाँ?
क्या हो गया?
देख।
आठ बज गए तो ये लोग चार बजे के गए थे।
कौन गुस्सा है?
था कोई।
शिखा और दीक्षा चार बजे के गए थे घूमते घूमते।
ये खेल
कोई बात नहीं।
अभी आज और कोई कहीं घूमने नहीं गया, घर में ही थे।
रहे स्लाइम में। तुम्हारे लिए ही आई है। ये देखो। छुओ।
बस मंडी गई थी सब्जी वगैरह लेने के लिए और लेके आई हूँ।
इससे छुओ ना उस वाले हाथ से जिससे फ़ोन पकड़ा है।
हलवा अब ले आती हूँ गर्म करके, हैं सबके लिए हलवा खाते।
ऐसे करो।
क्यों? पानी पिलाओ बेटा, थोड़ा पानी गर्म करके लाओ।
जब हलवा खाना खिलाना जब हलवा हलवा खाना।
और एक कमेंट भी आया था कि आप सुबह, दोपहर, शाम, रात का मतलब पूरा खाने की रेसिपी जो भी आप बनाते हैं उसकी शेयर करिएगा, मैं नाम भूल गई हूँ। और तो वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि मैं जैसे कैमरा लगा के बनाती हूँ तो जल्दी नहीं बन पाता है, फिर खाना लेट हो जाता है। तो जल्दी जल्दी मैं सबके साथ में बातें करते करते मुझे बनाना है क्योंकि किचन मेरा रूम में ही है, आप लोग को पता ही है। तो सामने सब बैठे रहते हैं, बातें करते रहते हैं तो वो फिर कैमरा सेटिंग थोड़ी सी इधर उधर हो जाती है और उसमें टाइम भी ज़्यादा लगता है तो मैं फिर जल्दी बनाने के चक्कर में वीडियो नहीं बना पाती हूँ। और यहाँ पर आज शाम के खाने में मैं बनाने जा रही हूँ मशरूम की सब्ज़ी। तो ये भी जल्दी वाली है और टेस्टी भी बनेगी। तो करना क्या है, तेल डालना है, थोड़ा सा जीरा, हींग और उसके बाद कटे हुए प्याज छोटे छोटे से कटे हुए प्याज डाल देने हैं। बारीक मैंने चॉपर में काट लिया है। उसके बाद इसमें डालना है अदरक, लहसुन और मिर्च। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं जो अदरक और लहसुन का आता है। और उसके बाद इसमें डालना है मसाले। मसालों में आप जो डेली यूज में खा खाते हैं, जो बनाते हैं, वही मसाले डालने होते हैं। धनिया, मिर्च और हल्दी पाउडर, गरम मसाला और बस थोड़ी सी, थोड़ा सा मैंने इसमें सब्ज़ी मसाला भी डाला था। उसके बाद बस टमाटर को चॉपर में काट लिया है, क्योंकि काट के ही डालेंगे, पेस्ट बना के नहीं डालेंगे। और अभी मशरूम मेरे मैंने धुल के रख दिए थे, काटे नहीं थे। वैसे आप पेस्ट टमाटर का डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं, पर मेरा क्या है, हम लोग इतने लेट हो गए हैं कि मैं बहुत जल्दी जल्दी में बना रही हूँ, इसलिए काम मतलब तैयारी भी कर रही थी, टमाटर और सारी तैयारी, मशरूम वगैरह काटे भी जा रही थी, साथ में कढ़ाई चढ़ा के भूजना भी शुरू कर दिया था, जिसमें डाल दिया था नमक। टमाटर डालने के बाद जब हम नमक डाल देते हैं तो जल्दी गल जाता है। और उसके बाद इसमें मटर छील के रखे तो मटर डाल दी है, मटर मशरूम बन जाएँगे। तो बस थोड़ा सा भूज लेंगे और उसके बाद डाल दिया मशरूम। मशरूम डालने के बाद इसमें अपने आप ही पानी मतलब थोड़ा सा ये छोड़ता है। तो आपको अगर पानी डालना जैसे रहता है ना तो बहुत संभल के जैसे आपको चाहिए, मतलब किसी को सूखी सब्ज़ी खाना पसंद होता है और किसी किसी को थोड़ा सा तरी वाली, रस वाली, जो भी आप बोलते हो वो डाल के आप पकाइए। और उसके बाद इसमें ऊपर से क्रीम डाल दीजिए, चाहे मार्केट वाली नहीं है तो घर वाली, जो दूध वाली हम क्रीम फ्रेश निकालते हैं, दूध की मलाई जिसको बोलते हैं, वो डाल दीजिए। तो पनीर हो गई है तैयार। ऊपर से डाल दिया है हरा धनिया और बस अब हम खाना रात का करेंगे। तो ये था मेरे पूरे दिन का रूटीन। और जब मेहमान आते हैं तो जानते ही हैं हर काम थोड़ा सा और ज़्यादा मतलब बातें भी बढ़ जाती है, सब चीज़ बढ़ता ही जाता है। और खाना भी वैसे हम कभी सिंपल सादा भी खा लेते हैं या फिर कभी बचा हुआ, लेकिन उस टाइम पे फिर बनाना ही होता है। तो दिन हमारा ऐसे ही बीता है, बहुत बिजी। तो चलिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें। बाय।